वही चत्रिसगड के रायपूर से एक और बड़ी और रहम ज़ानकारी सामने आ रही है होली पर पुलिस की चप्पे चप्पे पर नज़र रहेगी ये पड़ी खबर अलग-अलग स्थानों पर 50 पिक्स पॉइंट लगा कर जाच की जाएगी और घटना रोकने के लिए पुलिस ने पूर्व बड़माशों की धरपकड भी तेज कर दी है शराप की करबाय चलाने वालों की लॉक अप में होली मनेगी और डायल 112 की टीम भी अलग-अलग स्थानों पर 50 फिक्स पॉइंट लगा कर ये चाच की जाएगी लगतार होली में बदमाशों का हुर्दंग देखने को मिलता है जिसको लेकर अब राइपुल में ये बड़े कदम उठाय जा रहे है शराप पीकर बाइक चलाने वालों की लॉक अप में होली मनवाई जाएगी और डायल 112 की टीम भी अब होली के समय पर अलर्ट मोट पर नज़र आएगी राइपुल से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं अब पुलिस पूरी तरीके से अलर्ट मोट पर नज़र आने वाली है और हुर्दंग रोकने के लिए लगभग 90 पेट्रोलिंग टीमों को तैनाज किया गया है बता दे कि राइपुल के अलग-अलग स्थानों पर 50 फिक्स पॉइंट पर जाज कराई जाएगी और घटना रोकने के लिए पुलिस ने पूर्व बदमाशों की धरपकड भी अब तेज कर दी है शुराप पीकर बाइक चलाने वालों की लॉक अप में होली मनवाई जाएगी बता दे कि पुलिस लगातार बड़े आक्शन लेती हुई नज़र आएगी और डायल 112 की टीम भी स्वक्स अलर्ट मोड पर दिखेगी होली पर पुलिस की चप्पे चप्पे पर नसर रहने वाली है चतिसगर्ट से ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां हमेशा होली के त्योहार आते ही हुरदंग तेज हो जाता है जिसको लेकर इस बार पहले से ही पुलिस अलर्ट मोड पर नज़र आ रही है कई फिक्स पॉइंट बनाए गए हैं और घटना रोकने के लिए पुलिस ने पहले ही बदमाशों की धरपकड भी तेज कर दी है शुराफ पीकर बाइक चलाने वालों के खिलाव भी कारवाई करते हुए पुलिस नज़र आएगी साथी आपको बता दे कि डायल 112 की टीम भी अब अलर्ट मोड पर नज़र आ रही है यह बड़ी खबर राइपुल से सामने आ रही है जहां पुलिस होली के त्योहार को लेकर अब पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर आ रही है